Welcome to another lecture. Last lecture में हमने इंडिविजुअल के Residential Status के कुछ रूल्स पढ़े थे, बेसिक कंडीशंस पढ़ी थी दो की वन आपको uh, दो बेसिक कंडीशंस पढ़ी थी, जिनमें पहली थी कि 182 डेज़ या उससे ज़्यादा अगर आप देश में रुकते हो तो आपको रेसिडेंट कहा जाएगा, और दूसरा अगर आप 60 दिन इस प्रीवियस ईयर में और इसके पिछले चार प्रीवियस ईयर्स के अंदर कुल मिलाकर 365 या उससे ज़्यादा दिन देश में रुकते हो तो भी आपको रेसिडेंट कहा जा सकता है। उसके अलावा हमने देखे थे तीन ऐसे केस होते हैं जो एक्सेप्शंस होते हैं सेकंड कंडीशन में, यानी कि तीन ऐसे केस है जहाँ पर आपको 60 डेज़ वाली कंडीशन अप्लाई नहीं होगी। पहला था कि अगर आप एम्प्लॉयमेंट के लिए देश के बाहर जाते हो, यानी कि देश के बाहर आपको एम्प्लॉयमेंट मिला है तो, और दूसरा अगर आप किसी इंडियन शिप के क्रू मेंबर के फॉर्म में देश के बाहर जाते हो तो इन दोनों केसेस में आपको 60 डेज़ वाली कंडीशन नहीं मिलेगी। दोनों केसेस के अंदर वो 60 डेज़ वाली कंडीशन की जगह आपको 182 डेज़ वाली कंडीशन ही अप्लाई होगी। एक थर्ड केस भी है जिसमें कहा गया है कि if an Indian citizen और a person of Indian origin, यानी कि जो पहले दो कंडीशंस थी ना हमारी, जो पहले दो एक्सेप्शंस थे एम्प्लॉयमेंट आउटसाइड इंडिया और member of crew of an Indian ship, इन दोनों की एप्लीकेबिलिटी किस पर थी? इंडियन सिटीजन पर थी। बट ये जो थर्ड केस है एक्सेप्शन का, उसके अंदर एप्लीकेबिलिटी इंडियन सिटीजन पर तो है ही सही, साथ ही साथ a person of Indian origin, यानी कि ऐसा व्यक्ति जिसके माता पिता, दादा दादी या फिर नाना नानी अनडिवाइडेड इंडिया के अंदर पैदा हुए हैं, वो व्यक्ति भी अगर वो इंडिया के अंदर आता है दूसरे देश से और उसकी जो इंडियन इनकम है, बाकी देशों की नहीं, इंडिया से कमाई गई इनकम, यानी इंडिया के अंदर अगर कोई बैंक अकाउंट में उसकी एफडी है तो उससे उसको ब्याज मिल रहा है तो इंडियन इनकम है। इंडिया की किसी कंपनी के शेयर से उसको डिविडेंड मिल रहा है तो इंडिया की इनकम है। इंडिया की किसी प्रॉपर्टी से रेंट मिल रहा है तो वो इंडिया की इनकम है। तो इस प्रकार की जो इंडिया की इनकम्स है ना, अगर उस प्रकार की कोई इनकम उसको हो रही है जिसका टोटल 15 लाख से ज़्यादा है और वो देश के अंदर आया है किसी काम से, किसी भी काम से, विजिट पर, या तो फैमिली से मिलने, किसी दूसरे काम पर, अगर वो इंडिया आता है और उसकी जो इंडियन इनकम है वो 15 लाख रुपए से ज़्यादा है, तो Residential Status कैसे निर्धारित होगा? या तो वो 182 डेज़ या उससे ज़्यादा देश में रहा, अगर ये तो कंडीशन हर केस में अप्लाई होती ही है। अगर किसी भी केस में 182 डेज से ज़्यादा देश में रुक गए तो तो रेसिडेंट हो ही सही, उसके रिगार्डिंग कोई रिलैक्सेशन नहीं है। बट जो सेकंड कंडीशन है 60 डेज़ वाली, वो जो पुराने दो केस थे, यानी कि member of crew of Indian ship और एम्प्लॉयमेंट आउटसाइड इंडिया, इसके अंदर सेकंड जो कंडीशन थी उसमें 60 को 182 डेज से रिप्लेस किया था। यहाँ पर आपको 120 डेज याद रखना है।
यानी कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो देश के बाहर रहता है, इंडियन सिटीज़न है या फिर इंडियन ओरिजिन का है, और उसकी जो इंडिया से जो इनकम है वो 15 लाख रुपए से ज़्यादा है, ऐसा व्यक्ति अगर इंडिया के अंदर किसी काम से आता है और वो 120 दिन भी अगर भारत में रुक गया तो हम उसको इंडिया का रेसिडेंट मान लेंगे और फिर उसकी ग्लोबल इनकम के ऊपर गवर्नमेंट टैक्स लगा सकती है विथ सम रिस्ट्रिक्शन। इस केस में कुछ रिस्ट्रिक्शंस होंगे, uh, वो हम आर एन ओ आर की टैक्सेबिलिटी के टाइम पे समझेंगे। ठीक है, अभी आप इतना समझ लो, अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो इंडिया का सिटीज़न है या फिर इंडियन ओरिजिन का है और वो देश के बाहर रहता है और इंडिया किसी काम से आया है और उस व्यक्ति की जो इंडिया से इनकम है वो 15 लाख रुपए से ज़्यादा है, तो ऐसा व्यक्ति अगर देश में 120 दिन भी रुक गया ना और पिछले 4 सालों के अंदर 365 दिन या उससे ज़्यादा रुका है तो वो उसको रेसिडेंट कहा जाएगा। और अगर 182 डेज़ या उससे ज़्यादा रुकता है तो, तो वो रेसिडेंट है ही सही। तो इस केस के अंदर 60 को 182 से नहीं 120 से रिप्लेस किया गया है। क्लियर है? The second basic condition apply in this case, he needs to stay for at least 120 days in India during current previous year and more than 365 days during the last 4 previous years. Clear है? तो इन तीनों कंडीशंस को, सॉरी, इन तीनों एक्सेप्शन के केसेस को हम एक बार समराइज कर लेते हैं। जो आपके एक्सेप्शंस है वो तीन हैं। जो आपके एक्सेप्शंस हैं वो तीन हैं। एक्सेप्शन आपको किस केस में कहा गया है? सेकंड बेसिक कंडीशन के केस में आपको एक्सेप्शन दिया गया है। फर्स्ट कंडीशन क्या है बेसिक कंडीशन? कि 182 डेज या अगर उससे ज़्यादा देश के अंदर रुक गए तो आपको रेजिडेंट कहा जाएगा। फर्स्ट कंडीशन में कोई रिलैक्सेशन, कोई एक्सेप्शन नहीं है। 182 डेज किसी भी केस में रुक गए ना तो रेजिडेंट हो। जो सेकंड बेसिक कंडीशन है यानी कि, अ, 60 डेज करंट प्रीवियस ईयर में, 60 डेज कब? करंट प्रीवियस ईयर में, और 365 डेज एग्रीगेट, 365 दिन एग्रीगेट कब? लास्ट 4 प्रीवियस ईयर। ये जो हमारे सेकंड कंडीशन है ना, सेकंड बेसिक कंडीशन, इसके रिगार्डिंग एक्सेप्शन आपको दिया गया है। अब ये एक्सेप्शन के तीन केसेस हैं, एक्सेप्शन के तीन केसेस हैं, तो उसको भी हम एक काम करते हैं, दो हिस्सों में कैटेगराइज कर लेते हैं, जिसके अंदर कहा गया है 182 डेज plus 365 days in last four previous year. अब देखिए 182 डेज से ज़्यादा रुक गए अगर तो तो फिर ये 365 दिन वाली कंडीशन की बात ही नहीं उठती, क्योंकि पहली कंडीशन में ही आप रेजिडेंट बन जाओगे। दूसरी कंडीशन बोल रही है कि 182 days in current previous year plus 365 days in last four previous year. Clear है? तो ये वाला जो केस है सेकंड फर्स्ट वाला, इसके अंदर आपको दो केसेस दिखते हैं। जो पहला केस है वो है एम्प्लॉयमेंट आउटसाइड इंडिया, और जो दूसरा केस यहाँ पे आपको मिलेगा वो है member of a crew in Indian ship. ठीक है, और ये जो दूसरा केस है उसमें आपको एक ही कंडीशन मिलती है, या तो इंडियन सिटीजन या फिर इंडियन ओरिजिन का व्यक्ति। अच्छा, ये जो आपका फर्स्ट वाला केस है, इन दोनों में इंडियन सिटीजन होना ज़रूरी है। ये दोनों आपके केस हैं, यहाँ ये सिटीजन्स के ऊपर ही अप्लाई होते हैं, ये इंडियन ओरिजिन वालों के ऊपर अप्लाई नहीं होते, ये दोनों पे अप्लाई होता है। ठीक है, ये प्लस जो इंडियन इनकम है, जो इंडियन इनकम है that should be greater than पंद्रह लाख, पंद्रह लाख भी नहीं, पंद्रह लाख एक रुपये से अप्लाई हो गई है। अगर ये देश के अंदर 120 दिन या उससे ज़्यादा रुक जाता है और पिछले चार साल में 365 दिन या उससे ज़्यादा रुका है तो इसको रेसिडेंट मान लिया जाएगा। ये दो एक्सेप्शन है तीन केसेस में।
चलिए, तो ये तो हो गए हमारे तीन एक्सेप्शंस और दो बेसिक कंडीशन। एक और कॉन्सेप्ट अच्छा है Deemed Resident का। ये जो गवर्नमेंट है इसका एक बहुत एक इनोवेटिव स्टेप था। इसका मीनिंग क्या है वो समझते हैं। देखिए, एक अच्छा कॉन्सेप्ट है, याद होना चाहिए आपको, Deemed Resident। Deemed Resident आएगा आपका अंडर सेक्शन सिक्स वन ए। ये आपका Deemed Resident का कॉन्सेप्ट आया था फाइनेंस एक्ट 2020 में, यानी कि 2020 का जो बजट था उसमें गवर्नमेंट ये वाला एक्ट लेकर आई थी। तो ये जो आपका Deemed Resident का कॉन्सेप्ट है, इसको लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, पहले थोड़ा बैकग्राउंड समझ लेते हैं, उसके बाद इसका मतलब समझेंगे।
देखिए, एन इंडियन सिटीज़न, ये किस पे अप्लाई हो रहा है? इंडियन सिटीज़न पे, ना इंडियन ओरिजिन के व्यक्ति पे, ना किसी और पे, स्पेसिफिकली इंडियन सिटीज़न की बात हो रही है। तो एक ऐसा Indian citizen who has a total income excluding foreign income, यानी किसकी बात हो रही है? इंडियन इनकम की। टोटल इनकम में से फॉरेन वाली हटा दी तो कौन सी बची? इंडियन। एक ऐसा इंडिया का सिटीज़न जिसकी जो इंडिया से इनकम है वो पंद्रह लाख रुपए या उससे ज़्यादा है, नहीं, जिसकी पंद्रह लाख से ज़्यादा ही होनी चाहिए, पंद्रह लाख वाले इसमें नहीं आएगा। एक ऐसा इंडियन सिटीज़न जिसकी भारत से जो इनकम है, इंडियन इनकम है, वो पंद्रह लाख रुपए से ज़्यादा है और he is not liable to tax in any other country due to the reason of his domicile और रेसिडेंस। देखिए इसका क्या मतलब है, एक व्यक्ति है मिस्टर ए, ठीक है, ये एक व्यक्ति है जो जिनके जो इंडियन इनकम है, इनकी इंडियन इनकम लेट से है पच्चीस लाख रुपए, ठीक है, भारत से इनकी कमाई है पच्चीस लाख रुपए और बाकी जितनी वो अलग-अलग देशों से। अब इनकी जो अलग-अलग देशों में कमाई है वो इनकी कुल मिलाकर हो रही है डेढ़ करोड़ रुपए। परंतु ये जो इनकी इतनी सारी इनकम है उस पर टैक्स बचाने के लिए उन्होंने एक अरेंजमेंट किया है अपने स्टे का अलग-अलग देशों में। मैंने आपको पहले लेक्चर में कहा था कि हर देश के अंदर Residential Status के रिगार्डिंग अपने अपने रूल्स होते हैं। मान लेते हैं कि ये व्यक्ति यूएई में कुछ दिन रहा, यूएसए, यूके और ऑस्ट्रेलिया, इन चार देशों के अंदर ये व्यक्ति रहा है। अब इन चारों देशों के अपने अपने रूल्स होंगे। जैसे यूएई कहता है लेट से कि आप पचास दिन अगर देश में रुक जाते हो तो आप प्रेसिडेंट हो। यूएसए कह रहा है आपको सौ दिन रुकना पड़ेगा, यूके सत्तर दिन का कह रहा है और ऑस्ट्रेलिया नब्बे दिन का कह रहा है। तो ये व्यक्ति पता है क्या करेगा, ये व्यक्ति इन सभी देशों के अंदर इनके जो स्पेसिफाइड नंबर ऑफ डेज है उससे कम रुकेगा। यानी यूएई के अंदर वो अड़तालीस डेज रुका, यूएसए के अंदर वो नब्बे दिन रुकेगा, यूके के अंदर बासठ डेज रुकेगा और ऑस्ट्रेलिया के अंदर वो अस्सी डेज रुकेगा। तो कितने हो गए टोटल आपकी? एक सौ दस, दो सौ और दो सौ अस्सी दिन रुकेगा देश के अंदर। अब मान लेते हैं कि बचे हुए दिन ये पचासी डेज रुक गया इंडिया के अंदर।
इंडिया के अंदर ये 85 डेज़ रुक गया, तो ऐसे 365 डेज़ ही रहा। अब इसको पता है कि पिछले चार साल के के अंदर स्टे देखा जाएगा, तो ये इस प्रकार से इंडिया के अंदर रुकता है। किसी साल 85 डेज़, किसी दिन 50 दिन, किसी साल सौ दिन रुक जाएगा। तो इसको जो इस साल पिचासी दिन का स्टे है इंडिया के अंदर, इसने अपने स्टे को इस प्रकार से मैनेज किया हुआ है कि अगर हम इसके लास्ट चार प्रीवियस ईयर का स्टे देखें ना, वो लेस देन 365 डेज आएगा। समझ रहे हो आप? ये तीन सौ पैंसठ दिन से कम रुका है पिछले चार सालों में। तो इस साल भी इसके 182 डेज नहीं हो रहे, पिछले चार सालों के अंदर भी इसके तीन सौ पैंसठ दिन नहीं हो रहे, क्योंकि इसने स्टे इस प्रकार से मैनेज किया है अपना कि किसी भी चार साल ये तीन सौ पैंसठ दिन नहीं रुकता। समझ रहे, ये इंडिया के अंदर रेसिडेंट नहीं है इस कारण से, और बाकी सब देशों में भी इतने समय रुका है कि वहाँ पर भी रेसिडेंट नहीं है। मतलब इसने अपने स्टे को ऐसा मैनेज किया है कि दुनिया के अंदर किसी भी देश के अंदर रेसिडेंट नहीं है, तो किसी भी देश के अंदर रेसिडेंट नहीं है। इंडिया के अंदर ना तो 182 डेज रुक रहा है और ना कोई भी चार साल में इसके स्टे को मिला के तीन सौ पैंसठ दिन कंप्लीट हो रहे हैं। तो ये दोनों बेसिक कंडीशन के अंदर रेसिडेंट नहीं है और किसी दूसरे देश के अंदर भी रेसिडेंट नहीं है। तो ये जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स होते हैं, ये रेसिडेंट किसी भी देश के नहीं होते हैं, समझ रहे? तो ये व्यक्ति हर जगह से अपना टैक्स बचा ले जाते हैं कि इंडिया के अंदर रेजिडेंट नहीं है तो इंडिया से जितनी कमाई होगी इंडिया में उतना टैक्स दे देंगे, यूएई में जितनी कमाई होगी यूएई के अंदर उतना टैक्स दे देंगे। किसी भी देश में रेसिडेंट नहीं होने के कारण ये किसी भी देश के अंदर पूरी कमाई पर टैक्स नहीं देते। और दूसरी बात, ये यूएई के अंदर जाके कौन सा काम करेंगे जो यूएई के अंदर टैक्स फ्री होगा, यूएसए में कौन सा काम करेंगे जो यूएसए के अंदर टैक्स फ्री होगा। तो ये अपने बिजनेसेस भी इस प्रकार से ओपन करते हैं अलग-अलग देशों में, जो वहाँ पर या तो कम रेट पर टैक्सेबल हो या फिर नॉन टैक्सेबल हो। अगर इनको कोई काम करना है इंडिया के अंदर बट इनको दिख रहा है कि इंडिया के अंदर टैक्स ज़्यादा है, तो ये वही इंडस्ट्री ऐसे देश में ओपन करेंगे जहाँ पर उस इंडस्ट्री के ऊपर टैक्स रेट कम होगा। तो अपने अफेयर्स को इस प्रकार से मैनेज करते हैं दुनिया भर में कि इनके ऊपर एक एग्रीगेट टैक्स बहुत कम आता है। तो अब सिंस इंडिया के भी रेजिडेंट नहीं है ये, तो इंडियन गवर्नमेंट भी इनसे बाकी इनकम के ऊपर टैक्स नहीं ले सकती। तो ये Deemed Resident का कॉन्सेप्ट इन्हीं लोगों के लिए आया था जो दुनिया भर में कहीं भी रेसिडेंट नहीं होते, तो इंडिया की जो सरकार है वो इनसे टैक्स नहीं ले पाती। अब मान लेते हैं कि जो यूएई में इनका बिजनेस है, यूएई के अंदर इनका एक बिजनेस है, वो यूएई के अंदर टैक्स फ्री है। इनका यूएई वाला बिजनेस इंडिया, यूएई के अंदर टैक्स फ्री है, बट वो सेम बिजनेस इंडिया के अंदर टैक्सेबल है। यूएई का अपना कानून होगा Income Tax का, उसके अंदर टैक्स फ्री है, बट जो इंडिया का जो कानून है इनकम टैक्स एक्ट 1961 जो हम पढ़ रहे हैं, वो उसके तहत टैक्सेबल होता है, बट इंडिया की सरकार इस पर टैक्स ले नहीं सकती। इंडिया की सरकार इसके ऊपर टैक्स ले नहीं सकती। इंडिया की सरकार को पता है कि ये जो वहाँ पर उस देश के अंदर इनकम अर्न कर रहा है, वो अगर इंडिया का रेजिडेंट होता तो हम उस पर टैक्स लगा सकते थे। क्यों? क्योंकि इंडिया के हिसाब से तो टैक्सेबल है। एक उदाहरण ले रहा हूँ, सिर्फ एक एग्जाम्पल है ना, एक्चुअल नहीं है ये। मान लेते हैं जूट का काम कर रहा है ये, जूट मैन्युफैक्चरिंग। कोई भी एक देश है, कंट्री एबीसी, ठीक है, कोई कंट्री एबीसी है जहाँ पर जो जूट का जो बिजनेस है ना वो एग्जेम्प्ट है, टैक्स फ्री है। जूट का जो बिजनेस है वो टैक्स फ्री है, उससे इसको इनकम हो रही है 1 करोड़ रुपए की। अब जो जूट का जो बिजनेस है ना इंडिया के अंदर टैक्सेबल है, वो इंडिया के अंदर जूट इंडस्ट्री के ऊपर आपको कोई इस प्रकार का टैक्स एग्जेम्पशन नहीं मिलता। तो इंडिया के अंदर उसकी इनकम है 20 लाख रुपए। इंडिया के अंदर 20 लाख रुपए कमाता है, उस जो दूसरी कंट्री है वहाँ पर जूट के बिजनेस से 1 करोड़ रुपए कमाता है। अगर वही बिजनेस इंडिया में करता तो इंडिया में 1 करोड़ रुपए टैक्सेबल हो जाते हैं, क्योंकि इंडिया के अंदर जूट का बिजनेस एग्जाम थोड़ी है। और वहीं अगर ये इंडिया का रेसिडेंट होता है ये व्यक्ति, तो उसकी ग्लोबल इनकम पे इंडिया की सरकार टैक्स ले सकती थी। अगर वो व्यक्ति रेसिडेंट होता तो भारत की सरकार ग्लोबल इनकम के ऊपर टैक्स ले सकती थी। तो उस व्यक्ति ने क्या करा, अपना हेड ऑफिस तो खोल लिया इंडिया के अंदर और एक ब्रांच ऑफिस खोल लिया उस कंट्री में जहाँ ये बिजनेस एग्जेम्प्ट है। इंडिया के अंदर वो बाकी काम करता है और जो जूट वाला जो बिजनेस है ना वो अपने इस वाले देश के ब्रांच के थ्रू चलाता है। तो उसके उस वाले देश के अंदर इनकम एग्जेम्प्ट हो गई। भले ही बिजनेस इंडिया का है मगर नॉन रेजिडेंट होने के कारण इंडिया में बिजनेस नहीं हो रहा ना, तो गवर्नमेंट उस पर टैक्स ले नहीं सकती। बट इंडिया की गवर्नमेंट को साफ दिख रहा है कि ये व्यक्ति टैक्स बचाने के लिए उस देश गया है, बट इंडिया में रेजिडेंट है नहीं। क्यों? क्योंकि उसने अपने स्टे को इस प्रकार से मैनेज करा है कि दुनिया के किसी भी देश में वो रेजिडेंट नहीं होता। ऐसा लोग को कहा जाता है स्टेटलेस।
क्या कहा जाता है? स्टेटलेस। स्टेट यानी राज्य, देश, किसी भी देश का रेसिडेंट नहीं है। तो ये व्यक्ति ना अपने बिजनेस को इस प्रकार से मैनेज करते हैं। तो इंडिया की गवर्नमेंट क्या लेकर आई कानून? Deemed Resident का। Deemed Resident का क्या मतलब होता है? Deemed Resident का मीनिंग है कि ऐसे व्यक्ति जो कि इंडिया के सिटीज़न हैं, कौन है? इंडिया के सिटीज़न है, जिनकी इंडियन इनकम, भारत से होने वाली जो इनकम है वो है ग्रेटर देन 15 लाख रुपए, और जो लोग नॉन रेसिडेंट है इन ऑल कंट्रीज, जो किसी भी देश के अंदर अपने रेसिडेंट नहीं है, ठीक है। तो इंडियन सिटीज़न है, इंडिया से कमाई 15 लाख से ज़्यादा है और किसी भी देश के अंदर रेसिडेंट नहीं है, ऐसे लोगों को भारत अपना लेगा कि तुम्हें कोई देश अपना नहीं रहा ना, तुम किसी भी देश के रेजिडेंट नहीं हो, हमारे देश के नागरिक हो, इसलिए हम तुमको अपना रहे, तुम हमारे देश के रेसिडेंट कहलाओगे, चाहे तुम देश में रुको या मत रुको, एक भी दिन देश में नहीं होना, इंडिया से 15 लाख से ज़्यादा कमा रहे हो, किसी भी देश में रेसिडेंट नहीं हो, भारत के अंदर रेसिडेंट तुमको मान लिया जाएगा। तो ऐसे व्यक्ति को क्या कहेंगे? Deemed Resident. अच्छा, और एक बार ये बंदा रेसिडेंट बन गया तो अब ये देखेंगे इसके दुनिया भर में कहाँ कहाँ व्यापार है। अब एचओ इंडिया में है, हेड ऑफिस, बिजनेस चलता है इंडिया से, अलग-अलग देशों में ब्रांच ऑफिस है, अब तो रेसिडेंट बन गया। अब ये व्यक्ति कौन बन गया? भारत का रेसिडेंट बन गया। तो अब इसका जिस जिस देश के अंदर व्यापार है, गवर्नमेंट देखेगी वहाँ एग्जेम्प्ट हो या नहीं हो, इंडिया के कानून के हिसाब से टैक्सेबल है क्या। अगर टैक्सेबल होगा तो दुनिया भर में जहाँ जहाँ बिजनेस है, इंडियन गवर्नमेंट अब उससे उस इनकम पे टैक्स ले सकती है। समझो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस प्रकार के लोगों को टैक्स के दायरे में लाने के लिए ये रूल इम्पोज किया। तो जो भी व्यक्ति इस प्रकार से अपने स्टे को मैनेज करते थे, अब वो इंडिया के अंदर टैक्सेबिलिटी के दायरे के अंदर आ गए हैं, ठीक है। तो ये जो लोग हैं अगर अपने Residential Status के कारण किसी दूसरे देश के अंदर टैक्सेबल नहीं आते या फिर दूसरे बिजनेस के दूसरे देश के अंदर ऐसा व्यापार करते हैं जो टैक्सेबल नहीं है, बट इंडिया के अंदर टैक्सेबल है, तो उसके ऊपर इंडियन गवर्नमेंट अब टैक्स उसके ऊपर लगा सकती है, ठीक है। This provision was introduced to tax those individuals who escape tax liability by not being resident in any country in the world. ठीक है, वो मिनिमम डे, डेज से हर देश के अंदर कम टाइम रहते हैं, तो अगर इंडिया के अंदर उनकी इनकम 15 लाख से ज़्यादा है तो भारत की सरकार उनको रेजिडेंट मान लेगी। अच्छा, एक और कॉन्सेप्ट है यहाँ पे आर एन ओ आर का, resident but not ordinarily resident, R N O R, वो हम आगे पढ़ेंगे। ये समझ लेना कि रेसिडेंट तो होते हैं मगर आर एन ओ आर होते हैं, resident but not ordinarily resident की कैटेगरी में आते हैं। ये सब चर्चा हम बाद में करेंगे, अभी बस सुन के याद करके छोड़ दो, ठीक है। चलिए, तो Deemed Resident का मतलब समझ में आया, ऐसा व्यक्ति जो किसी भी देश में रेजिडेंट नहीं है, इंडिया के सिटीजन है, इंडिया में इनकम 15 लाख रुपए से ज़्यादा है, तो उनको Deemed Resident मान लिया जाएगा। क्लियर है। अब आते हैं एडिशनल कंडीशन पे। जब ये चैप्टर स्टार्ट हो रहा था तब मैंने आपको कहा था कि जो इंडिविजुअल है उनमें दो लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन होता है, रेसिडेंट और नॉन रेसिडेंट का। बेसिक कंडीशन अब I think आपको याद हो गई होगी, 182 डेज या फिर 60 days in current previous year और 365 दिन इन लास्ट 4 प्रीवियस ईयर्स। तीन एक्सेप्शन है, एम्प्लॉयमेंट आउटसाइड इंडिया और crew member of an Indian ship foreign bound. उसके अंदर फर्स्ट कंडीशन तो इंटैक्ट रहेगी, 182 डेज इंडिया में रुक गए तो रेसिडेंट हो। सेकंड कंडीशन में जो 60 दिन है उसको हटा के 182 डेज कर लिया, यानी कि अगर देश के बाहर एम्प्लॉयमेंट के लिए जा रहे हो या फिर एक इंडियन शिप के क्रू मेंबर के फॉर्म में देश के बाहर जा रहे हो और अगर 182 डेज से कम रुके हो इंडिया में तो नॉन रेसिडेंट मान लिया जाएगा। एक थर्ड एक्सेप्शन था कि अगर आपकी इंडिया से इनकम 15 लाख रुपए से ज़्यादा है, आप इंडिया के सिटीज़न या फिर इंडियन ओरिजिन के व्यक्ति हो और आप देश के अंदर 120 दिन या उससे ज़्यादा रुक गए, तो ये देखेंगे पिछले 4 साल में 365 दिन हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। अगर हो जाते हैं पिछले 4 साल में 365 दिन और इस साल 120 दिन या उससे ज़्यादा, तो भी आपको रेजिडेंट मान लिया जाएगा, यानी कि सेकंड कंडीशन में 60 को 120 से सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो तीन एक्सेप्शन थे और दो बेसिक कंडीशन है। अब रेसिडेंट तो आप बन गए, दो बेसिक कंडीशन पूरी कर दी आपने तो आप रेसिडेंट तो बन जाओगे, बट रेसिडेंट के बाद दो एडिशनल कंडीशन और है, आर ओ आर और आर एन ओ आर। इसकी टैक्सेबिलिटी हम बाद में सीखेंगे, अभी सिर्फ हमको इतना समझना है कि रेसिडेंट के भी दो फॉर्म होते हैं। रेसिडेंट बनने के बाद भी आप आर एन ओ आर और आर ओ आर में से कोई एक कैटेगरी में आओगे, ठीक है। ये हमारी रेगुलर मेंबरशिप इंडिया की, ये है हमारी रेगुलर मेंबरशिप, ये है हमारी गोल्ड मेंबरशिप और ये आर एन ओ आर होती है प्लेटिनम मेंबरशिप। सबसे प्रीमियम मेंबरशिप देश की कौन सी होती है? आर ओ आर। इसके अंदर तो सरकार आपने दुनिया में कहीं भी कुछ भी एक रुपया भी कमा लिया तो उसके ऊपर भी सरकार आपसे टैक्स लेगी। आर एन ओ आर के थोड़े बहुत इनकम गवर्नमेंट छोड़ देती है टैक्सेबिलिटी में दूसरे देशों की, बट आर ओ आर तो एकदम प्रीमियम मेंबरशिप है देश की। सरकार आप दुनिया में कहीं भी कमाओगे उस पर टैक्स लेगी आपसे।
समझ रहे हो? तो हम ये दो क्लासिफिकेशन और समझना ज़रूरी है। आर एन ओ आर की फिर भी कुछ ऐसी इनकम होती है जिस पे इंडिया के अंदर टैक्स नहीं लगता। आर ओ आर के तो ऐसे कोई इनकम है ही नहीं दुनिया भर के अंदर जिस पे इंडिया में टैक्स नहीं लगेगा। तो आर ओ आर दुनिया में कहीं भी कमाएगा, इंडिया के अंदर टैक्स के दायरे में आएगा। आर एन ओ आर की दूसरे देशों की कुछ ऐसी इनकम होती है जिसको इंडिया में टैक्सेबल नहीं करते, और नॉन रेसिडेंट की तो इंडिया के अलावा किसी भी देश की इनकम को टैक्सेबल करते ही नहीं है इंडिया में। तो गवर्नमेंट को नॉन रेसिडेंट तो पसंद है ही नहीं, आर एन ओ आर थोड़े कम पसंद है, सबसे फेवरेट होते हैं आर ओ आर। समझ गए? तो अब इन दोनों क्लासिफिकेशन को निकालना सीखते हैं। Residential status एडिशनल कंडीशन तभी आती है जब व्यक्ति रेसिडेंट हो। अगर नॉन रेसिडेंट है तो, तो फिर काय का आर ओ आर या R N O R, non resident में तो कुछ क्लासिफिकेशन ही नहीं होता। तो once a person qualifies as a resident under either of the two rules mentioned earlier, the next step is checking if the person is a resident and ordinarily resident R O R और resident and not ordinarily resident R N O R. R O R कब कहा जाएगा? जब पिछले 10 प्रीवियस ईयर में से किसी भी दो प्रीवियस ईयर में आप रेसिडेंट हो, प्लस पिछले 7 सालों में 730 दिन देश में रुके हो। ये दोनों एडिशनल कंडीशन होती है, दोनों सेटिस्फाई करना ज़रूरी है। बेसिक दो में से एक कर दोगे चलेगा, एडिशनल दोनों करोगे तो आर ओ आर बनोगे। समझ रहे हो? देखो अब इसका मीनिंग क्या है, क्यों लेके आई गवर्नमेंट। देखो दो व्यक्ति हैं, दो व्यक्ति हैं, ये है इंडियन और ये है अमेरिकन। ये बंदा दुनिया में कहीं नहीं गया इंडिया के अलावा, बचपन से लेकर आज तक इंडिया में ही है, ठीक है। तो इस व्यक्ति ने कभी जीवन में एयरपोर्ट भी नहीं देखा, ये हमेशा देश के अंदर ही रहा है, ठीक है, बिल्कुल देसी इंसान है। इसकी इंडिया के अंदर इनकम है 20 लाख रुपए। और हमने देखा था पहले दिन क्लास के अंदर इस सेकंड चैप्टर की, वही केस वापस ले लेते हैं। यूके के अंदर इसकी एक एफडी है, किसी रिलेटिव ने करवा दी, तो उससे 5 लाख रुपए की इनकम हुई, टोटल 25 लाख रुपए। अब ये बंदा अमेरिकन है, उसकी मेजर इनकम तो यूएसए से ही है, 50 लाख रुपए। मगर जो इंडिया में है, ये दुनिया में अलग-अलग देशों में जाता रहता है, पहली बार इंडिया के अंदर आया और इंडिया के अंदर इसने थोड़ा बहुत काम करा, 5 लाख रुपए इसने इंडिया से कमा लिए, तो 55 लाख रुपए। समझ रहे हो? अब ये इंडिया के अंदर गलती से रुक गया 200 दिन इंडिया के अंदर रुक गया, 200 दिन रुक गया, और ये व्यक्ति तो पूरे 365 दिन भारत में ही था, देश के बाहर गया ही नहीं कभी। तो ये दोनों लोग हैं। अब मुझे बताओ, ये जो बंदा अमेरिकन है, अमेरिकन व्यक्ति भारत के अंदर 200 दिन रुक गया, इंडिया के अंदर 200 दिन रुक गया, तो क्या इसकी 50 लाख की इनकम पे भी सरकार टैक्स लगा दे कि तुम 200 दिन इंडिया के अंदर रुके हो? वो इनकम तो यूएसए में कमाई है। जो अमेरिकन व्यक्ति है उसके 50 लाख रुपए की जो यूएसए की इनकम है, क्या सिर्फ इस कारण से कि वो देश के अंदर 200 दिन रुक गया, भारत सरकार उस 50 लाख के ऊपर Income Tax ले लेगी जिसका भारत सरकार से कोई लेना देना है ही नहीं, वो पूरी यूएसए में कमाई हुई इनकम है। क्या सिर्फ इस कारण से टैक्स ले लेना कि तुम देश के अंदर 200 दिन से ज़्यादा रुक गए हो, क्या ये ठीक बात है? चलो इस व्यक्ति के तो समझ में आता है कि 5 लाख रुपए दूसरे देश में कमाए लेकिन रहते इंडिया में हो, इंडिया के रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हो, तो भारत सरकार तुमसे टैक्स लेगी दूसरे देश की इनकम पे। बट अमेरिकन व्यक्ति, तो गवर्नमेंट ने ये बात समझी, गवर्नमेंट ने कहा कि सिर्फ रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट से काम नहीं चलेगा, ये प्रॉब्लम भी आती है लोगों को। तो अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो एडिशनल कंडीशन भी सेटिस्फाई कर रहा है, पिछले 10 सालों में 2 साल रेजिडेंट रहा है वो, और 7 साल में 730 दिन देश के अंदर रुका है, यानी हर साल 100 दिन से ज़्यादा रुक रहा है करीब करीब वो व्यक्ति को हम मानते हैं कि हाँ ये व्यक्ति भारत का पूरी तरह से अब हो गया है, पिछले 7 सालों में 730 दिन से ज़्यादा देश में रहा है, प्लस पिछले 10 साल में से 2 साल तो रेजिडेंट रहा है, इस साल भी एक सौ, अ, वन एट्टी टू डेज से ज़्यादा रहा है या 60 दिन से ज़्यादा देश में रहा है। तो आप देख लो कि ये व्यक्ति अच्छे खासा समय तक भारत में रह चुका है, इस साल भी और पिछले 7 सालों में, पिछले 4 सालों में, पिछले 10 सालों में भी। तो उस व्यक्ति को गवर्नमेंट बोलते हैं कि हाँ ये व्यक्ति रेसिडेंट है और ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, जनरली देश के अंदर ही रहता है या फिर देश में आता जाता रहता है। ये व्यक्ति पहली बार आया, इस साल रुक गया ना ज़्यादा समय, तो रेसिडेंट तो है लेकिन ऑर्डिनरी रेसिडेंट नहीं है, पहली बार देश में आया है। तो पता है ऐसे लोगों की भी जो यूएसए की इनकम है, जो इंडिया से अगर ऐसी इनकम है ना जिसका कोई लेना देना है नहीं, तो गवर्नमेंट उस पर भी टैक्स नहीं लगाती है नॉन रेसिडेंट वालों की। रेसिडेंट तो है बट ऑर्डिनरीली रेसिडेंट नहीं है, तो इसमें यूएसए के अंदर की जो इनकम है उस पर भी टैक्स नहीं लगेगा। तो फिर किस पे टैक्स लगेगा ये मैं आगे सिखाऊंगा।
आर ओ आर वाला जो मैं आपको बताया था रेसिडेंट, वो एक्चुअल में आर ओ आर पे अप्लाई होता है, बट उस समय इतना क्लासिफिकेशन समझाता तो बहुत कंफ्यूजन वाली चीज़ होती। ये जो मैंने आपको पहले दिन समझा था ना, वो रेसिडेंट में भी आर ओ आर पे अप्लाई होता है। फिर आर एन ओ आर आगे सिखाएंगे, पूरा एक घंटा इसके ऊपर हम देंगे। तो जो व्यक्ति इस साल देश में आया पहली बार या फिर जनरली देश में नहीं रहता, पिछले दस पंद्रह साल में एक दो बार देश में आया है, ऐसे लोगों के हम दुनिया भर की इनकम पे टैक्स तो नहीं लगा सकते ना। तो गवर्नमेंट ने बोला कि रेसिडेंट होने के बाद भी हम दो क्लासिफिकेशन और ला रहे, उसमें भी अगर आर ओ आर में आ गए तो तो फिर भाग के जाने का कोई चांस ही नहीं है, फिर तो तुम्हारी दुनिया भर की इनकम पे टैक्स लगाना हमारा परम अधिकार है। ठीक है, तो आर ओ आर की तो पूरी इनकम पे टैक्स लगेगा, आर एन ओ आर की कुछ ऐसे इनकम जो पूरी तरह से बाहर की है, बाहर ही आई बाहर ही मिली, इंडिया में ना तो एक भी रुपया आया ना वो इनकम इंडिया से लेने देना है कुछ, तो ऐसी इनकम पे भारत सरकार टैक्स नहीं लगाएगी। तो ये होता है आर एन ओ आर का सिस्टम। मुझे लग, मुझे पता है अभी आपके ना नॉन रेसिडेंट और आर एन ओ आर में कन्फ्यूजन हो रहा होगा। अभी आप ये समझ लो कि आर ओ आर और आर एन ओ आर निकालते कैसे हैं, टैक्सेबिलिटी हम आगे डिस्कस करेंगे, क्लियर है। ये बस मेरा ये समझाने का मकसद था कि आर एन ओ आर का कॉन्सेप्ट लाए क्यों, ताकि ये जो हार्डशिप होती है दूसरे देश के लोगों को, वो देश में आना ही छोड़ देंगे। अगर ऐसा हुआ कि हम मान लो गलती से ज़्यादा रुक गए तो ये तो दुनिया भर की इनकम पर टैक्स लगा देंगे। ये डर ना रहे लोगों के भी मन में और वो इंडिया आना ही ना छोड़ दें, इसीलिए आर एन ओ आर का कॉन्सेप्ट लाया गया। क्लियर है। चलिए, तो जो अगली क्लास रहेगी उसके अंदर हम आर एन ओ आर और आर ओ आर का क्लासिफिकेशन सीखेंगे और किस प्रकार से आपके टैक्सेबिलिटी होती है वो हम धीरे धीरे करके आगे क्लासों के अंदर सीखेंगे वो चीज़ भी। आज का लेक्चर यहीं तक रखते हैं, अगली क्लास के अंदर हम एडिशनल कंडीशन सीखेंगे। Okay, thank you.